हेलो फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग जै मातादी कैसे हो आप सब आई होप आप लोग अच्छे होंगे और मैं यहाँ पे सफाई कर रही थी किचन का यह नावरात्री के पहले दिन का वीडियो है और यह वीडियो थोड़ी देर से ही जाएगी क्योंकि जो मेरी वीडियो देख मैं यहाँ पे नहाद होके किचन सफाई करने के बाद मैं नहांके और पूजे की तयारी कर रही थी वैसे तो मैं नौ दिन का ब्रत करती थी पर इस साल मेरी कुछ तवियत भी ठीक नहीं थी और फिर मैं अकेले पढ़ जाती हूं दुकान घर तो मैंने कलस स्थापना कर दिय पर मैंने नौ दिन का ब्रत नहीं किया मैं बस चड़ती और उतरती फर्स्ट और लास्ट वाला ही करूंगी तो बस मैं यहाँ पे पूजा की तयारी कर रही थी और यह गंगा जी की मिट्टी है और मैं मिट्टी का जो पात्र में जो रखते हैं वो कलस तो वो मैं नहीं तो यह जो बरतन है वो नया था तो इसलिए मैंने सोचा इसी में बैठा लेती हूं तो मुझे जो आता है जैसे मैं वैसे ही करती हूं बाकी समातरानी पर मैंने छोड़ दिया था भोल चुक सब वही छमा करेंगी और आप लोग किस तरह करते हैं आप लोग मुझे कमेंट कर कि बताईएगा तो गलती होगी तो माता के बच्चे हैं हम लोग वो हमीश हमाने करेंगी तो फिर कौन करेगा तो बस यही कर रही थी मैं और आप लोग भी आईए मेरे साथ पूजा की तयारी करिए और देखिए कैसे कैसे मैं करती हूं और हाँ मुझे बिलकुल भी टाइम नहीं मिल पाता कि मैं वीडियो बनाओ अभी फिलाल तो मुझे बिलकुल भी नहीं मिल रहा है क्योंकि पता है आप लोग कभी फेस्टिवल का सीजन है दुरगा पूजा है और यहां हमारे यहां कोलकता में तो यह फेमस है तो यहां पे काफी भीड होती है और इस वजह से यहां में दुकान, घर मतलब मैनेज अकेले ही करना पड़ता है तो हस्बिन भी मेरे आने वाले हैं नमंबर में वो भी आ जाएंगे जैसा कि आप लोग को पता होगा मैंने बताया था कि मेरी देवर की शादी है तो मैं गाउं जाओंगी नमंबर में तो फिर मैं आप लोग की दिखा पाऊंगी तो फिलाल यही है देखिए मैंने कलस बैठा दिया और हाँ जो मेरे चैनल पड़ना है है वो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा और वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करिएगा बाकि आप सभी की मनु कमना मातारानी पूरी करें तो बस यह चोटी सी वीडियो मैं डाल रहे हूं यह वीडियो मेरी थोड़ी लेट से ही जाएगी क्योंकि बस थोड़ी सी टाइम की प्राब्लम हो जा रही है तो प्लीज आप लोग माइंड मत करिएगा कि पहले दिन का वीडियो मैं इतने दिन बाद डाल रहे हूं तो फिर टाइम के एकॉर्डिंग मुझे चलना है तो भूल चूख आप लोग भी माफ करिएगा बाकी मातारानी जो गलती होंगी वो देखी लेंगी तो यहां पर देखे मैं फूल चड़ा रही थी और दिपक जला दिया था मैंने मुझे जैसा आता है बस वैसे ही मैं कर लेती हूं तो बस यही मेरा छोटा सा मंदिर है और यहीं पर मैं देखे सिंगार का सारा समान चड़ा रही थी और यह लाल चूडियां आलता सिंदूर और बिंदी और यह बाकी सभी भगवान को मैं तिलक लगा देती हूं जो माता है उन्हें सिंदूर और जो भगवान लोग हैं उन्हें रोडी का टिका लगा दूंगे और बस यहां पर फल चड़ा देती हूं और आप लोग कैसे करते हो प्लीस आप लोग मुझे कमेंट करक और उसके बाद मैं यहाँ पर किताब पढ़ रही थी, छमायाचना कर रही थी पूजवरी मैं आहन नहीं जानते विश्रजन करना नहीं जानती तथा पूजन करने का धम भी नहीं जानती छमा करो देवी सुलेश्वरी मैंने जो मत्रहिन, क्रियाहिन और भक्तिहिन पूज़ा किया है वसब आपकी दयाती पात्र हूँ जैसा चाहो करो देवी परमिश्वरी अज्ञान से भूल से अथ्वा गुधी भ्रात होने के कारण मैं जो नियुणता या अधिकता करती हो वो छमा करो और प्रसन हो सच्ची पूज़ाई